नमस्कार, परफेक्ट टाइमलाइन में आपका स्वागत है और मैं हूँ मीमांसा शर्मा। जो भी कैंडिडेट काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहा था कि कब आरबीआई यानी कि Reserve Bank of India की तरफ से नोटिफिकेशन जो है वो आएगी, तो आपके लिए एक अच्छी जानकारी है। जो भी व्यक्ति काफ़ी लंबे समय से आरबीआई की नोटिफिकेशन का इंतज़ार कर रहा था, कुछ पोस्ट्स का इंतज़ार कर रहा था, तो अच्छी जानकारी उनके लिए सामने आ रही है। आप इस इन्फॉर्मेशन को आखिर तक ज़रूर सुने और इसे शेयर भी करें। आपको बता दें कि बहुत जल्द आरबीआई यानी कि Reserve Bank of India की तरफ से एक नोटिफिकेशन जो है वो आने वाली है। फॉर्म फिल करने की डेट भी आने वाली है और उसके बाद एग्जाम की डेट भी बहुत जल्द निकालने वाली है, क्योंकि एक नोटिफिकेशन जो है वो आई सामने आई है। एक जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि मार्च में एक नोटिफिकेशन निकाली जाएगी, कुछ ही महीनों के, एक ही महीने के बाद, बल्कि कुछ ही दिनों के बाद नोटिफिकेशन जो है वो आने वाली है, जिसमें फॉर्म फिल करने की डेट मार्च में बताया जा रहा है कि मार्च या अप्रैल में फॉर्म फिल करने की डेट निकाली जाएगी। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, जो आरबीआई में जॉब करना चाहता है, तो वो अपनी तैयारियाँ जो है वो शुरू कर दे, अपने एग्जाम के पढ़ाई जो है वो भी अच्छी तरह शुरू कर दे, क्योंकि बहुत जल्द आपका एग्जाम जो है वो होने वाला है। एक जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि मार्च में, मार्च तक एक नोटिफिकेशन जो है वो आने वाली है। मार्च में आपके फॉर्म जो है वो अप्लाई हो जाएंगे, फिल हो जाएंगे और उसके बाद जुलाई में आपके पेपर्स जो है वो भी कंडक्ट करवा दिए जाएंगे। तो जल्द से अपनी एग्जाम्स की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर दें, क्योंकि जुलाई में आपके एग्जाम्स जो है वो हो सकते हैं। तो जो भी आरबीआई यानी कि Reserve Bank of India में जॉब करना चाहता है तो वो अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट जो है वो कर दे, बल्कि कुछ लोगों ने स्टार्ट कर भी दी होंगी, तो अपनी प्रिपरेशन को अच्छी तरह से पढ़ाई करें, क्योंकि बहुत जल्द आपके एग्जाम्स जो है वो कंडक्ट होने जा रहे हैं। तो जुलाई तक आपके एग्जाम्स भी हो जाएंगे और मार्च में नोटिफिकेशन जो है वो आने वाली है। फॉर्म फिल करने की डेट भी निकाली जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो कौन-कौन ये फॉर्म फिल कर सकता है, क्या क्राइटेरिया है, तो आपको बता दें कि सबसे पहले अगर हम बात करें क्या आपको चाहिए, इसमें क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो बैचलर डिग्री आपको होनी ही चाहिए, बैचलर डिग्री मस्ट है, वो भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें एज की, तो 21 साल से लेकर 30 साल तक जितने भी इसके अंदर एज फॉल करते हैं, जितने कि इसके अंदर जो लोग फॉल करते हैं वो अपना ये फॉर्म जो है वो लगा सकते हैं, इसके लिए वो एलिजिबल है। इसके बाद अगर हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो 3 से 5 साल तक का एज रिलैक्सेशन जो है वो दिया गया है एसटी और एससी कैटेगरी वाले लोगों को। इसके बाद अगर हम बात करें फ़ी की, कितनी एप्लीकेशन फ़ी है, क्या एप्लीकेशन फ़ी जो है वो रहेगी, तो इसके लिए आपको बता दें कि जनरल की अगर हम बात करें, जनरल कैटेगरी कैटेगरी वालों की, या फिर हम अगर बात करें इकोनॉमिक इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस की, उनकी बात करें तो उनकी फ़ीस जो है वो एट फिफ्टी रुपीज़ रहेगी एप्लीकेशन फ़ी। और अगर हम बात करें एसटी की, तो सिर्फ और सिर्फ जो एसटी कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए जो फ़ी रहेगी हंड्रेड रुपीज़ उनके लिए फ़ी जो है वो रहने वाली है। तो बहुत जल्द इसके फॉर्म जो है वो आने वाले हैं, मार्च में फॉर्म्स निकल जाएंगे, नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो रेडी हो जाए अब आरबीआई में जॉब करने के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रख, क्या रहता है, किस तरह के पैटर्न जो है, सबसे पहले आपको पता ही होगा प्रीलिम्स होता है, उसके बाद मेंस होता है, मेंस के बाद डीईपीआर के पोस्ट जो है वो होती है, उसके बाद डीएसटीएम होता है और लास्ट में आपका इंटरव्यू जो है वो कंडक्ट करवाया जाता है और जो इन सब में जो अच्छे मार्क्स लेता है या फिर इन सब में जो क्लियर करता है तो वो आरबीआई में नियुक्त जो है वो हो सकता है। तो आप में से जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, जो भी आरबीआई में यानी कि Reserve Bank of India में जॉब करना चाहता है तो उसके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है वो सामने आ रही है। तो आप ज़रूर जो है वो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में देख देखते रहें कि आखिर कब जो है वो इसकी नोटिफिकेशन जो है वो आ रही है, कब इसके फॉर्म फिल करना है या कब एग्जाम्स हैं। हम भी आपको जानकारी जब भी आएगी प्रोवाइड करते रहेंगे, लेकिन आप भी खुद के दम पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाके हर नोटिफिकेशन को देखते रहें कि क्या नोटिफिकेशन जो है वो अगली आने वाली है। आपको बता दें कि बहुत जल्द पोस्ट जो है वो अनाउंस होने वाली है, जितने भी आरबीआई के अंदर Grade B की पोस्टें जो है वो अनाउंस होने वाली हैं और मार्च में इसका फॉर्म जो है वो भी लगना शुरू हो जाएगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपका कोई फ्रेंड इंटरेस्टेड है आरबीआई में जॉब करने के लिए तो आप उस तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताएँ और ऐसी खबरों के लिए परफेक्ट टाइमलाइन के साथ बने रहें। धन्यवाद।